हेलो दोस्तों, यह T V S Star City Plus इस बाइक में एक प्रॉब्लम है। जब हम गाड़ी को स्टार्ट करते हैं उसके बाद जब एक्सेलेटर करते हैं, एक्सेलेटर को छोड़ने के बाद भी आरपीएम जो है वो काम नहीं होता है, धीरे धीरे कम होता है, उसके बाद जो है गाड़ी बंद पड़ जाती है, ठीक है। और आरपीएम को, आइडल आरपीएम को भी एडजस्ट करने से एडजस्ट नहीं हो रहा है, तो इसका वाल्व क्लियरेंस का यानी टैपिट का प्रॉब्लम है। तो टेस्ट टैपिट को हम एडजस्ट करेंगे और कैसे चेक करेंगे कि ये सही है कि नहीं, तो स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाते हैं। तो टैपिट को एडजस्ट करने के लिए यहाँ पर मैग्नेट पे सत्रह नंबर का बोल्ट है, सबसे पहले हमें इसे खोल लेना है क्योंकि टाइमिंग को टाइमिंग करना पड़ता है, ठीक है। टाइमिंग करके टैपिट को एडजस्ट किया जा सकता है। तो ये इसका इस दोनों बोल्ट है यहाँ पर एट एम एम का, इस बोल्ट का हम रिमूव कर लेते हैं टाइमिंग को मिलाने के लिए, ठीक है। तो पहले इसे रिमूव कर लेते हैं, इसे निकालना ज़रूरी है क्योंकि टैपिट को एडजस्ट करने के लिए सबसे पहले टाइमिंग को मिलाया जाता है। तो ये मैंने रिमूव कर लिया, इसका कैप है और यहाँ पर टॉप लिखा हुआ है, ये अपर की साइड रहता है, लगा लगाते समय ध्यान रहे। और टैपिट का जो ये एक वाला कैप है चौबीस नंबर का एग्जॉस्ट की साइड पे, और एक जो है इधर साइड है इनलेट की साइड, दोनों कैप को हमें रिमूव कर लेना है। उसके बाद हम टैपिट को एडजस्ट करेंगे। यहाँ उसको ओरिंग अटक गया, ठीक है, हम निकल लिए। और तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसे हम चेक करेंगे कि ये टाइट है ज़्यादा या लूज़ है, ठीक है। उसके पहले हमें टाइमिंग को मिला लेना है। यहाँ पर एक डॉट का निशान हुआ है और यहाँ पे गरारी पे एक डॉट का निशान है, तो इसे आपस में मिलाना है। और यहाँ पर एक लाइन है, इसे भी ठीक इसी तरह से रखना है आपको। और मैग्नेट की साइड पे यहाँ पर एक लाइन है, इसे बीच में रखना है आपको, ठीक है। इसी तरह से आपको टाइमिंग जो है वो मिलाना है। उसके बाद टैपिट को हम एडजस्ट करेंगे। उसके बाद इसका जो वाल्व का क्लियरेंस है हम इसे चेक करेंगे। चेक करके देखेंगे इसका जो गैप है, वाल्व क्लियरेंस का जो गैप है, टैपिट का जो गैप है वो सही है या नहीं। तो उसके लिए हमें एक गेज की मदद चाहिए और ये इनलेट का है, इसे भी चेक करेंगे। तो ये जो है एग्जॉस्ट का जो है वो zero point zero eight M M का होता है। हम इसे अंदर करके देखेंगे, ये देखिए आसानी से इस तरह से अंदर बाहर होना चाहिए, ठीक है। तो ये जो एग्जॉस्ट का है ये हमारा सही है, इसे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ये हमारा परफेक्ट है। और इनलेट का जो है हम इसे चेक करेंगे, और इनलेट का जो है zero point zero six M M का होता है, ठीक है। तो ये जो है काफ़ी टाइट है, अंदर नहीं घुस रहा है, इसका जो टैपिट है काफ़ी टाइट है, एकदम क्लियरेंस ही नहीं है, ठीक है। तो नाइन एम एम को पाने से हम इसे लूज़ कर लेंगे सबसे पहले टैपिट एडजस्ट करने के लिए, क्योंकि फिलर गेज जो है वो अंदर नहीं घुस रहा है, तो हम इसे लूज़ कर लेते पहले। लूज़ हो गया है। अब इस पानी की मदद से हम इसे लूज़ करेंगे कुछ इस तरह से, आप देख सकते हो। अब जो है गेज को अंदर रख के देखेंगे कि जा रहा है या नहीं अंदर। इस गेज का जो ये देख सकते हैं आप, अब अंदर डाल दिया हम इसे इसे टाइट करेंगे, ज़्यादा नहीं टाइट करना है ताकि वो जो गेज है वो अंदर बाहर होना चाहिए। अगर ज़्यादा टाइट हो गया तो भी प्रॉब्लम है। तो ये देख सकते हैं ऐसे इस तरीके से टाइट हो गया। हम जो एट एम एम का जो बोल्ट है इसे हम टाइट कर देंगे अच्छी तरह से। तो ये देख सकते हैं आप, ये आसानी से अंदर बाहर हो रहा है, यानी जो वाल्व का वाल्व का जो गैप है क्लियरेंस का वो सही है। अब जो हम इसे कैप को लगा देंगे और गाड़ी को स्टार्ट करके चेक करके देखेंगे। तो जो जो चीज़ हमने खोली है उसे अच्छी तरह से टाइट कर देंगे। अगर अच्छी तरह से टाइट नहीं होगा तो बाद में इंजन ऑयल जो है वो लीक करेगा, ठीक है। तो हम इसे टाइट कर देते हैं। ये एग्जॉस्ट का साइड का है तो ये हमने टाइट कर दिया। उसके बाद यहाँ पर जो कैप है हमने खोली थी इसे भी लगा देंगे कुछ इस तरह से, और दोनों बोल्ट को हम अच्छी तरह से टाइट कर देंगे, एट एम एम का जो बोल्ट है। और इस सत्रह नंबर का बोल्ट को भी हम टाइट कर देंगे सत्रह नंबर की पानी की मदद से। ये टाइट कर दिया हमने। अब जो है हम गाड़ी को स्टार्ट करके देखते हैं आरपीएम जो है रुक रहा है या नहीं। तो गाड़ी को स्टार्ट कर लेते हैं। ये जो है गाड़ी स्टार्ट हो गई है, ठीक है। अब हम आरपीएम को जो है एडजस्ट करेंगे। यहाँ पे हम आरपीएम को जो है एडजस्ट कर लेते हैं। जब हमने आरपीएम को एडजस्ट कर दिया, अब आरपीएम जो सही है, आरपीएम जो है रुक रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Thank you so much, thanks for watching.